कोरोना के पंजे में फंसी Economy धीरे धीरे अनलॉक हो रही है। अब तक चार अनलॉक्स हो चुके हैं और Economy में भी एक्टिविटीज बढ़ने लगी हैं। Economy में कितना रिवाइवल आया है, कितना आने वाला है, कितने की जरूरत है, इसी पर हम लगातार अपनी ये खास पेशकश आपके बीच में लेकर आ रहे हैं, Economy Road to Recovery. जी हां, तो कोरोना ने Economy का पुर्जा पुर्जा हिला दिया है। हालांकि अब धीरे धीरे इकोनॉमिक एक्टिविटीज बढ़ रही हैं, मगर अभी भी इसके रफ्तार पकड़ने में वक्त लगेगा। आज हम अपनी खास पेशकश में बात कर रहे हैं ऑटो सेक्टर की। महामारी के चलते इस सेक्टर में डिमांड काफी गिरी है और अब जबकि अनलॉक फोर शुरू हो गया है तो इस सेक्टर को भी रिकवरी की उम्मीदें हैं। हालांकि गाड़ियां लोगों की बुनियादी जरूरत नहीं है, इसलिए यहां रिकवरी की रफ्तार कुछ धीमी है। लेकिन ट्रैक्टर्स, बसेस और ट्रक्स की बिक्री में कुछ सुधार जरूर हुआ है। टू व्हीलर्स की बिक्री भी रफ्तार जरूर पकड़ रही है, मगर कारों की बिक्री अब भी धीमी रफ्तार से बढ़ रही है। महंगी और लग्जरी गाड़ियों की बिक्री तो करीब करीब पूरी तरह से ठप है। तो रिकवरी के इस फेज में ऑटो सेक्टर को क्या-क्या दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है, कोरोना की चुनौतियों से रिकवर होने के लिए सेक्टर की तरफ से क्या-क्या प्रयास किए जा रहे हैं और इस सेक्टर को सरकार से क्या कुछ चाहिए, इस पर हम बात कर रहे हैं Volvo Group India के MD Kamal Bali से। ग्रुप इंडिया के MD Kamal Bali के मुताबिक कोरोना के बाद बिक्री में आई गिरावट में तेजी से सुधार हो रहा है और जल्द इंडस्ट्री प्री कोविड बिक्री को हासिल कर लेगी। आइए सुनते हैं।
पिछले छह महीने से आ, ये पैंडेमिक जो हम कोरोना वायरस पैंडेमिक जिस जो हम सबको इफेक्ट करा है, इसके काफी डीप इम्पैक्ट रहा है हमारी इंडस्ट्री पे। मार्च, अप्रैल और मई के महीने में तीन महीने काफी मेजर इम्पैक्ट रहा है, जहां पर मैन्युफैक्चरिंग ऑपरेशंस बहुत नीचे आ गए थे। बट खुशी की बात यह है कि जुलाई और अगस्त में काफी इंप्रूवमेंट देख रहे हैं और सितंबर में भी हम काफी इंप्रूवमेंट देख रहे हैं। तो हमें लगता है कि जो हमारे Volvo ट्रक्स हैं, सितंबर से दिसंबर की पीरियड में हम उतने ही बेच पाएंगे जितने हमने लास्ट ईयर इस पीरियड में बेचे थे। तो काफी एक तकड़ा रिबाउंड हुआ है। इसमें बहुत सारा हम श्रेय भारतीय सरकार को देंगे, जिन्होंने बहुत अच्छी सपोर्ट दी, लिक्विडिटी, मॉनेटरी और फिस्कल रिफॉर्म्स जो गवर्नमेंट ने सपोर्ट दी है इंडस्ट्री को, एमएसएमई सेक्टर को, रूरल सेक्टर को, उससे Economy में हम पिछले दो महीने से देख रहे हैं काफी सुधार आ रहा है और ग्रोथ भी आ रही है। कई सेक्टर्स तो अभी अगस्त में पिछले साल के अगस्त से भी बेटर कर रहे हैं, बाकी कई सेक्टर्स अभी भी पीछे हैं, जैसे हॉस्पिटैलिटी, टूरिज्म, उसको काफी धक्का मिला है, तो अभी वो लगता है वो कुछ और टाइम तक चलेगा जब तक लोग ज्यादा निडर नहीं हो जाते इस कोरोना वायरस के, जब तक ये वैक्सीन नहीं आती। तो ओवरऑल इंडस्ट्री पोजीशन काफी इंप्रूवमेंट है।
तो बाली साहब बता रहे हैं कि इंप्रूवमेंट तो है, लेकिन बाली साहब का यह भी मानना है कि ट्रक की बिक्री अच्छी रही है, इंप्रूवमेंट जरूर आ रहा है, लेकिन बसों की बिक्री रफ्तार नहीं पकड़ पाई।
जहां तक ट्रक्स की बात है, आ, मैंने बताया कि Volvo ट्रक्स की कोल माइनिंग के कारण जहां उनकी काफी अच्छी डिमांड आ रही है, तो अगले चार महीने काफी अच्छे जाएंगे, और चार से छह महीने मुझे लगता है। बसेस का सिचुएशन थोड़ा अभी काफी खराब है, और वो क्योंकि बसेस की जो यूटिलाइजेशन है वो सिर्फ 15-16 परसेंट है। अगर 100 बसेस अगर मार्केट में हैं तो सिर्फ 16-17 बसेस चल पा रही हैं, इसमें ट्रैफिक ही नहीं है। लोग पब्लिक में ज्यादा ट्रेवल करना नहीं चाह रहे हैं और अच्छे रीजंस के लिए नहीं करना चाह रहे हैं। बट इसमें हम समझते हैं कि ये एक अब बहुत अच्छा मौका है सरकार के पास कि इस सेक्टर के पब्लिक ट्रांसपोर्ट के रिफॉर्म्स लाने का इस समय, तो क्योंकि इसमें सोशल डिस्टेंसिंग की जो डिमांड्स हैं और इस सेक्टर को अगर हम अभी अच्छी सपोर्ट दें तो आगे के लिए ये बहुत अच्छा रहेगा।
ऑल राइट, और Kamal Bali साहब का यह भी मानना है कि सरकार को ऑटो सेक्टर खासकर बस और ट्रक्स की बिक्री बढ़ाने के लिए जीएसटी में कटौती करनी चाहिए।
मैं समझता हूं इस समय सरकार ने ऑलरेडी काफी सपोर्ट दिया है, बट दो तीन चीज डिमांड साइड में और कर सकती है सरकार। एक तो जीएसटी ट्रक्स और बसेस पे रिड्यूस करना चाहिए, जो 28 परसेंट है वो 18 परसेंट या 12 परसेंट होना चाहिए, because trucks और बसेस लग्जरी गुड्स में नहीं आते हैं और ये लग्जरी गुड्स में नहीं आते हैं तो इसका मतलब इसमें 18 या 12 परसेंट, तो इससे कस्टमर को काफी एक वो आएगा, लालच आएगा कि वो अभी खरीद ले, अच्छा सपोर्ट मिल रहा है, अट्ठाईस परसेंट से 18 परसेंट या 12 परसेंट रेट हो गया तो बहुत उसको फायदा मिलेगा। तो एक तो ये हो सकता है। दूसरा हो सकता है कि जो स्क्रैपेज पॉलिसी है, जो व्हीकल्स 15 साल से पुरानी है, ये बहुत फायदा होगा, नॉट सिर्फ इंडस्ट्री को नहीं होगा, प्रदूषण भी हम कम करेंगे। क्लाइमेट, जो क्लाइमेट चेंज का बहुत बड़ा एक चैलेंज आ रहा है, प्रदूषण का बहुत बड़ा चैलेंज पूरी दुनिया में आ रहा है, उस पर 15 साल से पुरानी व्हीकल्स अगर हम रोक देंगे, वो नहीं रखेंगे तो उससे बहुत फायदा मिलेगा। तो that that is the second thing which I feel is good. तीसरी चीज मैं समझता हूं कि जो इंटरेस्ट सबवेंशन है, जो इंटरेस्ट है टेम्परेरी कुछ पीरियड के लिए मैं जानता हूं कि गवर्नमेंट के पास फिस्कल रूम काफी लिमिटेड है, बट इंटरेस्ट सबवेंशन भी हम देख सकते हैं, तो उससे और कस्टमर को आइडिया ये है कि Economy को कोई जंप स्टार्ट मिल जाए, डिमांड थोड़ी इस सेक्टर में ट्रक्स में कुछ बढ़ जाए तो बहुत ये जो चक्का है Economy का, ये वर्चुअस साइकिल की तरह घूमने शुरू हो जाएगा। उससे आप देखेंगे हर सेक्टर में डिमांड अच्छी आएगी।